हेलो किसान साथियों, आपके अपने तकनीकी चैनल Green Farm Solutions पर आपका स्वागत है और आज हम आपको तकनीकी जानकारी देने वाले हैं Guttation के बारे में। आजकल किसान भाई आप देखते हैं कि दिन में टेम्परेचर ज़्यादा है, रात को कम हो जाता है, यानी डे नाइट के टेम्परेचर में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। ऐसे में पौधे दिन में ज़्यादा तापमान के कारण पानी और पोषक तत्वों का ज़्यादा अपटेक कर लेते हैं। शाम होते ही जैसे ही मौसम ठंडा होता है, हवा में नमी बढ़ जाती है और पौधे के पर्णरंध्र भी बंद हो जाते हैं। पौधे से जो पानी है वो उड़ नहीं पाता है और पौधे में जो पानी का है वो प्रेशर बढ़ जाता है। इस बढ़े हुए पानी के अतिरिक्त प्रेशर को कम करने के लिए पौधे हाइड्रोथोइड के माध्यम से अतिरिक्त पानी को छोटी-छोटी बूंदों के रूप में बाहर निकाल देते हैं। और जब हम सुबह-सुबह हमारी फसलों को देखते हैं तो ये बूंदें पत्तियों के किनारों पे हमको दिखाई देती है और जैसे जैसे दिन निकलता है, जैसा आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये बूंदें सूख जाती है। पौधों में Guttation एक प्राकृतिक प्रक्रिया है। हाइड्रोथोइड नामक विशेष संरचनाएं, जिनको हम जल रंध्र भी कहते हैं, वाटर स्टोमेटा भी आप कह सकते हैं, से पानी निकलता है। और हाइड्रोथोइड जो होते हैं ये आम तौर पर पत्तियों के किनारों के ऊपर पाए जाते हैं, किनारों के साथ साथ पाए जाते हैं। Guttation पौधों को पानी का संतुलन बनाए रखने में मदद करता है, या दूसरी भाषा में हम कह सकते हैं कि उसका एक तरह से पौधे का जो ब्लड प्रेशर है, बीपी है, वो बनाए रखने में मदद करता है। Guttation से उत्पन्न पानी में विभिन्न प्रकार के कार्बनिक और अकार्बनिक खनिज लवण, इसके अलावा एनपीके, सोडियम, मैग्नीशियम, आयन, शर्करा आदि शामिल होते हैं। Guttation मौसम के अनुसार लगभग सभी फसलों और सब्जियों में होता है। हम बात करते हैं इसके फायदे और नुकसान की। तो Guttation से डायरेक्टली तो कोई नुकसान नहीं होता है, बल्कि फायदा ही होता है, क्योंकि ये पौधे में पानी का संतुलन बनाए रखने में पौधे की मदद करते हैं। लेकिन सब्जियों में और पॉली हाउस, नेट हाउस के जो किसान भाई खेती करते हैं, विशेष रूप से जो खीरे की खेती है, उसके अंदर इसका नुकसान हमको देखने को मिलता है। दो तरह से नुकसान होता है। पहला नुकसान तो जो पोषक तत्व पौधे ने अपटेक किए थे वो वेस्ट हो गए, क्योंकि वो बूंदों के रूप में उसके साथ ही बाहर निकल गए। दूसरा, सुबह होते ही ये पानी तो उड़ जाता है, लेकिन इस पानी में जो पौधे ने बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स और साल्ट्स जो अपटेक किए थे वो पौधे की पत्तियों के किनारों पे ही रह जाते हैं। जैसा आप यहाँ पे देख रहे हैं, धीरे धीरे ये पत्तियों के किनारों को जला देते हैं और ज़्यादा जैसे अगर बहुत समय तक ये Guttation होता रहता है, महीने दो महीने तक, तो इनके ऊपर फिर धीरे धीरे फंगस भी पैदा हो जाती है। Guttation जब लगातार होता रहता है तो सभी पत्तियों के किनारे जले हुए से दिखाई देते हैं। बहुत सारे किसानों को तो ये लगता है कि फसल में पोटास की कमी हो गई है, लेकिन फसल को ध्यान से चेक करेंगे तो आपको अंतर समझ में आ जाएगा। वैसे तो Guttation से बचने का कोई इलाज नहीं है, फिर भी पॉली हाउस के किसान भाई वेंटिलेशन को सही करें। नेट हाउस में तो ऐसा हम नहीं कर सकते हैं, लेकिन पॉली हाउस में ये संभव है। दिन में साइड के पर्दे खुले रखें ताकि जो टेम्परेचर डिफरेंस है वो ज़्यादा ना रहे, ज़्यादा हैवी सिंचाई नहीं करें। और छोटे पौधों में अगर आपको लग रहा है कि ये समस्या ज़्यादा हो रही है और उसके कारण कुछ फंगस भी पैदा हो रही है तो आप कोई भी सिस्टेमिक फंजीसाइड का छिड़काव कर सकते हैं, जैसे कार्बेंडाजिम मेनकोजेब या थियोफेनेट मिथाइल या एमिस्टार टॉप है या कस्टोडिया है डामा का, इस तरह की दो ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से स्प्रे करें। साथ साथ ही मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। आपके सवाल या सुझाव हो तो कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स ज़रूर करें। कृपया इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और शेयर भी करें। और आप अपनी समस्याएं हमें Green Farm Solutions के इंस्टाग्राम पे भी शेयर कर सकते हैं। धन्यवाद।